नमस्का और मेशिमला से राजेश मंडोतरा आज शाम के 6 बज गए हैं और दिन भर की अपडेट आपके साथ साजा करने के लिए इस बुलेटीन में आपके साथ जुड़े हैं देखिए आज रविवार अवकाश का दिन था उसके बावजूर जो परदेश में आज की बड़ी घटनाए हैं वो आपके साथ साजा करेंगे और बात करेंगे सबसे पहले तो जो इंपॉर्टन बात आज ये है कि जो विजलेंस की इंकुईरी में 5 ये 6 पोस्ट कोड भरतियों के फसे हुए हैं हमेर पूर करमचारी चैना योग के भंग होने के बाद से और नया योग बनने के बाद उसको जो शड्यूल है वो लगभग फाइनल हो गया है उससे शड्यूल पर बात करेंगे आज कि ये कबिनेट सब कमिटी की बैठक और विजलेंस के साथ जो आपस में ताल मेल है वो किस तरह कर रहने वाला है और क्या इसमें होने वाला है दूसरी बात करेंगे जो आज इंपॉर्टेंट अपडेट है वो मंतरी के खिलाफ एक केस कोट ने रद कर दिया है सीपीएस पहले थे राजेश दर्मानी अब मेनिस्टर हैं टीसीपी के टेकनिकल एजूकेशन भी देख रहे हैं और इनको लेकर जो अपडेट आई है वो जरूर आपके साथ आज बात करेंगे कि जो केस इनके उपर हुआ था और इंटरेस्टिंग है कि ये केस क्या था वो भी अपने आप में बड़ा रोचक है क्योंकि एक जो विक्तिया उनको सस्पेंड किया गया था इनकी शिकायत प दिया तो ये पूरा मामला आज समझने का है मुक्या मंतरी कल आई जिम सी जाएंगे और वहां एक भवन कैंसर अस्पताल का है उसको लेकर जो उद्गाटन बड़े दिनों से पेंडिंग है वो भी एक करेक्रम उसमें होने वाला है हिमाचल का पैसा दिली में फस गया है और यह वो पैसा है जो निर्मला सतारामन ने केंद्रिया विक्तमंतरी होते हुए बजट में अनाउस्मेंट की थी बजट भाशन में हिमाचल का नाम आया था मुल्टी लेटरल असिस्टेंस के नाम पर और यह पूरा विवाद जिद क्यों बन गया है दोनों साइड से वो बता हुई है वो बात करेंगे जरम ठाकुरने सरकार पर एक आरोप लगाया है उसकी बात करेंगे बिजली बोर्ड में बड़ा फैसला होने वाला है कैबिनिट सब कमिटी अल्रेडी बनाई हुई थी लेकिन एक कैटेगरी की जो पोस्ट है उसको खतम करने का यह निरने है विस् दिया है भरती के लिए परक अगजामने एक बार फिर से पोल खोली है वो क्या है बात करेंगे सुजानपूर संधोल सडक के लिए 41 करोड की बात आज किसने बताई सेब बागवानों को इस बार ए ग्रेड के सेब के पौदे कितनी किसम के मिलेंगे वो बात करेंगे 85 लैक च एक तरह से नया नहीं है और हाल ही में रोडू में जो एक बड़ा सप्लायर कुपुआडा से जो आया था जमो कश्मीर से उसको पकड़ा गया था उसके पूरे रैकेट में बहुत से जो अभी तक की रिकवरी हुई है गिरफतारियां भी बहुत हुई है लेकिन इन गिरफत है लेकिन आज जो पंजाब के फजिलका से ये दो नवा रोपी हैं इनको बालू गंज के पास एक जो मांसिक अस्पताल निचे को मनरोग अस्पताल है उसके पास एक नाका है क्रोसिंग पर ही समझी आप इस नाके को वहां पे पुलिस ने रोका लोगों को और ये जो बाइ ही ली गई तो पता चला कि इनके पास चिटा मिला और ये सप्लाई देने के लिए ही शिमला आये थे तो ये इस तरह के मामले हिमाचल में लगातार मिल रहे हैं और ये मामला चिट्टे का जो नेटवर्क है उसको गंभिरता से देखने की जरूरत है अगली बात करेंगे जो जो 85 लेक का चड़ावा तीन दिन में शक्ति पिठों में चड़ा है हीमाचल के देखिए अश्विन नवरातर में के जो ये अभी करम चड़ रहा है इसमें रविवार के दिन भी शुधालों की लंबी कतारे मंदिरों में देखी गई लेकिन तीन दिनों में शक्ति पिठों जब तक नवरातर अभी चल रहे हैं और जब तक ये नवरातर का क्रम आगे रहेगा अगली बात करेंगे जो बागवानों को पौधे मिलने हैं उसकी और वैसे बागवानी की आज दो अपडेट हैं एक मुख्यमंतरी के तरफ से भी जानकारी दी गई है ए ग्रेट से पौधे उद्यान विभागने बागवानी विभागने इस बार बागवानों के लिए आठ नई सेब की किस्मों के पौधे अपनी नरसरीयों में तैयार किये हैं और दिसंबर महिने से अपरेल माहा तक बागवानों को इनको दिया जायेगा नरसरी मेनेज्मेंट सोसाइटी नय वर्ष भी भागने चार लाग पौधे ही तियार किये थे तो इस बार ये ए ग्रेड के सेब के पौधे बेचने का फैसला किया है हसाती आज सीम ने भी ये बताया है कि एपल कंसंट्रेट का जो रिकॉर्ड उत्पादन इस बार हुआ है और अभी तक तीन सयंत्रों के माध्यम से 1545 मिट्रिक टन सेब जूस कंसंट्रेट बनाया गया है शिमला जिला के पराला में 814 मिट्रिक टन है सोलन जिला के परवाणू में 653 मिट्रिक टन है और मंडी जिला के जडोल में 78 मिट्रिक टन है हालांकि अभी सीजन चल रहा है ये और भी अभी आगे रहेगा तो इसमे और वृद्धी होने की उमीद है अब बात करते हैं सुजानपूर संधोल सड़क के 41 करोड की जो हमिरपूर के संसद है अनुराग सिंग ठाकुर उन्होंने आज हमिरपूर में ये कुटेडा पंचायत में भारतिय जंता पार्टी के सदस्या बियान के कारेकरम था उसमें हिसा आया कि सुजानपूर से संधोल सड़क के लिए क्योंकि सड़क की हालत काफी खराब है बड़े दिनों से लोगों की मांग थी और इस सड़क मांग पे ट्राफिक भी बढ़ गया है तो केंदर सरकार के फंड से पैसा मनजूर करवाया गया है 41 करोड 10 लाक रुपे और शिग राहत लोगों को मिलेगी ये कहा अनुराग ठाकुरने अगली बात करेंगे परक एक्जाम में पोल कैसे खुली है देखिए मैथ और साइंस के जो सबजेक्ट है वैसे इंगलिश भी इसमें एक है सरकारी स्कूलों के बच्चों का इन सबजेक्स से जो डर है वो खतम नहीं ह लिए अब हाफ टाइम के बाद दो स्पेशल जिरो पिरियड लगेंगे जिसमें बच्चों की प्रैक्टिस पर ही फोकस होगा इसमें साइंस और मैथ विशे को लेकर जादा जो वो टाइम दिया जाएगा और ताकि एक्जाम के लिए वो तैयारी की कर सकें चटी क्लास के ब परख एक्जाम के लिए जो मौक टेस्ट हुआ था उसमें ये पता चला है कि इन सब्जेक्ट्स में बच्चे कमजोर हैं अगली बात करेंगे अगर प्री नर्सरी भरती के विवाद की तो ये मामला एलिमेंटरी एजुकेशन ने कैबिनेट से क्लियर होने के बाद क्योंकि कि बासड़ सो के आसपास प्री नर्सरी टीचर भरती होने हैं हलंकि आउटसोर्स पे भरती है 7000 के आसपास इनको पैसा मिलेगा टोटल दस आज़ पर टीचर है और आउटसोर्स पे है तो बाकि जो टैक्सीज है और जो फीस है वो इसमें से निकल जाएगी लेकिन जो ये कर दिया गया है एंटीटी का एक साल का डिप्लोमा तो अभी इगनोर हुआ ही लेकिन जो अर्ली चाइल्डूड केर एड़ूकेशन का डिप्लोमा है नेशनल ओपन इन्वस्टी या फिर इंद्रा गांदी नेशनल ओपन इन्वस्टी से वो भी अभी जो इसमें नहीं लिया गया है और ये लोग जो हैं वो सरकार से बार बार ये कह रहे हैं कि दो साल वाले डिप्लोमा धारकों की संख्या हिमाचल में बहुत कम है तो छेजार पद बासट सो पद कैसे भरेंगे तो ये जो रूल साइन में कई तरह के फॉल्स हैं इन फॉल्स को दूर किया जाए लेक जी तोड़ने को लेकर जो अपडेट है उस अपडेट की अगर मैं आपको बात बताऊं तो वकप वोड के साथ अब जो संजौली मस्जिद कमिटी है वो बैठे करेगी और ये वकप वोड से इस मस्जिद को के उपर की तीन मंजिल है जो कोड का फैसला है जिनको हटाने को क रहा है उसके लिए फंड की मांग करेगी क्योंकि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि पांचवी मंजिल तक निचे समान लाना और इसके पिलर्स को हटाना मुश्किल काम है और इसी लिए इसको लेकर मस्जिद कमिटी जो है अब वकप वोड से फंड की डिमांड है और दो महीने के भीतर ये काम हो सके इसको लेकर आगे काम ये किया जाएगा ये एक अपडेट मस्जिद वाले भी वाद में थी बिजली बोर्ड को लेकर जो बड़ा फैसला है वो भी आपको बता दें और ये बड़ा फैसला इसलिए क्योंकि बिजली बोर्ड में एसी के पद खतम करने की तैयारी चल रही है इस समय नौ चीफ इंजिनियर हैं जिनके साथ S.C. अटैच हैं कैबिनिट सब कमिटी बनाई गी है बिजली बोड के मामले में और ये राजेश दर्मानी की अधक्ष्टा में ही है जो कैबिनिट बनत रही है और उस कैबिनिट सब कमिटी सिफारिशें बनाई हैं उसमें S.C. के पद खतम करने का विचार है इस पर करमचारियों और अभिहंत्याओं के ने के जॉइंट फ्रंट में विरोध किया है उर्जा सचीव राकेश कमर को पत्र लिखा है और कहा है कि यह ऐसा होता है तो पदोनति ला प्रभावित होंगे और करमचारियों के साथ जो एग्रिमेंट हुआ है विचेटन के समय उसका भी उलंगन होता है इसलिए सरकार इस कदम को न उठाए यह डिमांड इस पत्र में की गई है अगली बात अगर करें तो वो है जराम ठाकुर के आरोपों की दिखिए निता प्रतिपक्ष जराम ठा ली बात करें और यह दिली में मुलाकात हुई मुकेश अगनी होतरी की JP Rafi Nada के साथ JP Rafi Nada हाल ही हमाचल के दो दिन के दोरे के बाद वापस गए है और मुकेश अगनी होतरी ने basically जो मिटिंग पार्क को लेकर जो उना के हरूली विधांसवाक शेत्र में बनना है जिसको लेकर स्टर्टेजिक पार्टनर राज्य सरकार खुद बनने जा रही है और इसी लिए केंद्र सरकार के केंद्रिया मंत्री से उपमुख्य मंत्री ने मुलाकात कर कहा है एक डिमांड की है कि इन्फरस्ट्रक्टर डिवल्ट्मेंट फंड के नाम पर अलग से हिमाचल की मदद की जाए ताकि इस बल्ग ड्रग पार को बनाने में समय जाया ना हो और जल्दी ये बन पाए राज्या सरकार ने पहले ही ये डिसेजन ले लिया है कि हम इसमें स्ट्राटेजिक पार्ट्मर होंगे और हम ही इसमें पैसा लगाएंगे लेकिन राज्या की स्थिती को देखते हुए केंद्र सरकार इसमें और मदद करे ऐसा मुकेश इगनी हुतरी ने कहा दूसरा उन्होंने उन्हा में भी एक मेडिकल कॉलेज को खोलने की डिमांड की तरक ये दिया जा रहा है कि बलासपुर में एमस हो गया हमिरपुर में मेडिकल कॉलेज हो गया अब उन्हा में भी मेडिकल कॉलेज खोला जाए और जो PGI का सेटलाइट सेंटर है उनना में उसको लेकर जितनी जो काम अभी पेंडिंग है उनको जल्दी करवाया जाए ये डिमांड की गई है उपमुख्य मंत्री की ओर से केंडरी या फर्टिलाइजर और केमिकल मंत्री और स्वास्थ्य मंत्री जेपी नड़ा से हिमाचल का पैसा दिल्ली फस गया है और ये पैसा क्यों फसा है ये कहानी एक तरह से दौनों तरफ से गतिरोद दूर ना होने की है देखिए निर्मला सितारमन ने इस बार जो पहला बजट अपना दिया था 23 जुलाई 2024 को क्योंकि लोकसभा के चुनाव होने के बाद जब तीसरी बार नरेंदर मोदी की सरकार बनी तो फिर क्योंकि इस से चुनाव से पहले वोटोन अकाउंट था और उसके बाद रेगुलर बजट दिया गया इस बजट की घोशना में बजट भाशन में निर्मना शितारमन ने कहा था कि केंदर सरकार असम सिक्किम और उत्राखंड को ग्रांटी नेड देगी और हिमाचल को आपदा राहत के लिए जो आपदा से नुकसान हुआ था मल्टी लेटरल असिस्टेंस दी जाएगी ये अनॉस्मेंट बजट में की गई थी बजट भाशन में की गई थी इस अनॉस्मेंट के इमीडियेट बाद सेम हपते में हिमाचल सरकार ने जो केंदर सरकार को एक पत्र भेज़ कर इसकी आपति जताई थी कि जब तीन राज्यों को ग्रांटी लेट मिल रही है तो हिमाचल को मल्टी लेटरल असिस्टेंस क्यों और हिमाचल को भी ग्रांटी लेट ही दी जाए अब इन दोनों में डिफरेंस ये है कि अगर ग्रांटी नेट मिलेगी तो राज्य सरकार अपनी जरूरत के मताबिक उस पैसे को खर सकेगी अगर मल्टी लेटरल असिस्टेंस मिलेगी तो सिर्फ फंडिंग एजनसी के माध्यम से पैसा आएगा जो सिर्फ डिपियार के जरिये जाने वाले प्रोजेक्टों के लिए ही होगा मतलब वो टाइड मनी होगा अंटाइड नहीं होगा राज्य सरकार को इस वकित लूज मनी की जरूरत है ताकि हम अपना जो ट्रेजरी का बैलेंस है उसको मेंटेन कर सकें लेकिन जब हमने एक हपते में ही इसको अपोज कर दिया एक तरह सियापती जता दी उसके बावजूद केंदर सरकार ने ADB और वर्ल्ड बैंक को कहा कि आप पर नेगोशियेशन की प्रक्रिया शुरू करिये हिमाचल सरकार के साथ ताकि हम हिमाचल सरकार को मल्टी लेटर असिस्टेंस देने पर फैसला ले सकें इसके बाद वर्ल्ड बैंक ने हिमाचल सरकार की अधिकारियों को फोन किया कि वो उनका मिशन हिमाचल आना चाहता है और वो हिमाचल सरकार अपना schedule बताए कि वो World Bank का mission कब हिमाचल आए ताकि हिमाचल सरकार की अधिकारी उस mission में साथ हो और जो नुकसान हुआ है उसकी भरपाई को लेकर हम जो अगला काम है वो किया जा सके लेकिन हिमाचल सरकार की तरफ से World Bank को schedule अभी तक नहीं दिया गया है क्योंकि अगर हिमाचल इसको agree करेगा तो ऐसा लगेगा कि हमने agree कर लिया कि हमें grant नहीं चाहिए हमें multilateral assistance चाहिए इस सारी दुविदा में हिमाचल को जो पैसा आना है सेंटर की budget announcement के मताबिक या budget announcement के रिसार वो पैसा अब नहीं अभी तक आ रहा है उस पे फैसला नहीं हो पा रहा है जहां तक PDNA की बात है post disaster need assessment की जिसके लिए 9900 करोड क्लेम किये गए है उसको लेकर केंदर सरकार ने गरी मंत्राले ने जो rules है वो final कर दिये हैं लेकिन अभी भी हिमाचल के मामले का कोई पता नहीं है कि पैसा कब हिमाचल को दिया जाएगा अब बात करते हैं मुख्या मंत्री IGMC कल क्यों जाएंगे देखिए मुख्या मंत्री सुक्विंदर सिंग सुकु कल IGMC जा रहे है और IGMC जाने की वज़ा ये है कि वहाँ पर जो cancer hospital की building तयार है जिसका उदगाटन नहीं हो पा रहा बड़े दिनों से उस building का उदगाटन मुख्या मंत्री करेंगे और इस building के उदगाटन का इंतजार काफी लंबे समय से है और इस building के नई building ना होने की वज़े से cancer के रोगियों को पुरानी building में जुड़ा दुविधा भी होती थी दिक्कत भी होती थी क्योंकि वहाँ जगा कम थी और अब मुख्या मंत्री ने कल का समय दिया है वैसे इस से पहले जब वो बिमार हुए थे उसके बाद हिमाचल में कोई public कारेक्रम नहीं था वो सिदे हर्याना चुनाव के परचार में गए ठीक होने के बाद दो दिन लगाए फिर दिली गए कल दिली से वापस आए हैं अब कल IGMC जाएंगे उसके बाद संभव है कि मुकह मंतरी उसके बाद अपने जो सची वाले में दफ्तर है वहां आएं और फिर जो रूटीन के काम है वो शुरू हो जिस तरह से मैंने आपको बताया कि इस बार इस महीने जो कैबिनेट होनी है नवरातर में होंगी या नवरातर के बाद होगी उसको लेकर भी शडूलता है होना है और कल इस बारे में थोड़ा और विस्तार से हम आपको बता पाएंगे IGMC जा रहे हैं IGMC में जो स्टिमूलस होता है 2024 इनका वारशिक महोटसब वो तीन दिन का योजन वो भी कल से शुरू हो रहा है तो ये भी एक इवेंट IGMC का है अब बात करेंगे कि मंतरी के खिलाफ जो केस है वो रद कौन सा हुआ है और ये मंतरी हैं अभी तकनिकी शिक्षा मंतरी राजेश कुमार धर्मानी और इनके उपर जो गुमार्वी कोट में एक केस चला था अपराधिक मानहानी का क्रिमिनल डेफरमिशन का और 11.9.2017 को जो वहां गुमार्वी का कोट है वहां परार्थी के खिलाफ प्रोसेस जारी करने के आदिश दे दिये थे उस कोट ने यानि के राजेश दर्मानी के खिलाफ उसके खिलाफ राजेश दर्मानी हिमाचल हाई कोट आए और यहां पर नयाय धी संदीप शर्मा ने धर्मानी द्वारा दायर याची का कोश्विकार करते हुए मामले से संबंदित तमाम कारेवाई को रद करने का निर्णे सुनाया कोट ने अपने निर्णे में कहा कि ये मामला धारा 499 में दर्शाए अपुआदों के द्रिस्टीगत मानहानी के अपराद के दाएरे से बाहर है तकनिकी आधार वो आरोप की प्रकृती के द्रिस्टीगत भी निचली आदालत के आदेश में खामिया पाई गई जिसे प्रोसेस जारी करने से पहले कानूनी तोर पर जांचना परखना अतियावशिक था कोर्ट ने कहा कि ट्रायल कोर्ट के समक्ष मामले की कारवाई को आगे जारी रखना नयाएक प्रक्रिया का दो रुप्योंग होगा इसलिए वो इस केस को रद कर रहे हैं अब देखिए हुआ ये था दोजार बारा का ये मामला है और एक जो स्कूल में चीफ गेस्ट बुला लिया था उस वक्त के वरिस्ट रिटायर वरिस्ट परबंदक ख्याली राम शर्मा को और उसके बाद ख्याली राम शर्मा ने कारेकरम के दुरान सरकार के साथ साथ सताधार पार्टी की कॉंग्रेस होगी उस वगए तो उनकी नीतियों को अभी विरूद करना शुरू कर दिया शिकायत करके राजेश धर्मानी को जब इसका पता लगा क्याकि सूरम सिंग द्वारा प्रस्तुत संसकरन को सही मानते हुए मुक्या मंतरी को डियो नोट भेजा और शिकायत करता के खिलाफ उचित कारवाई करने की मांग की धर्मानी की शिकायत पर उसको सस्प्रेंड कर दिया गया और जिसको सस्प्रेंड किया गया उसने क्रिमिनल डेफरमेशन का केस कर दिया तो ये इसमें पूरा मामला था अब ब result निकल गया था लेकिन appointment अभी तक नहीं मिली है, market supervisor शायर, तो ये जो cabinet subcommittee मुकेशक नहीं होत रही है, धक्ष्टा में होगी और इस cabinet subcommittee की बैठक immediate after दशेरा शिमला में होगी, और उस बैठक के लिए outline तयार कर ली गई है, जिसमें Supreme Court ने जो NEET की जो अभी judgment आई है, इस साल वा जाएगा कि जो inquiry है, आपके पास वो कितनी pending है, और inquiry का दाइरा क्या है, जो leakage है, उसका दाइरा क्या है, और उसके अनुसार फिर cabinet subcommittee एक साथ फैसला लेगी, सभी post code को लेकर, जो भी अभी बीच में लटके हुए हैं, लेकिन ये सारा मामला दशेरे के एक दम immediate after होगा, और cabinet की बैठक की date भी तहय हो जाएगी, तो ये भी संभव है कि cabinet और जो cabinet subcommittee है, वो दोनों एक साथ ही हो जाएं, लेकिन अभी जो हमारे पास अपनेट है, उसके मताबिक एक outline cabinet subcommittee ने बना रखी है, इसको कार्मिक भी भाग को भेजा जा रहा है, कार्मिक भी भाग फिर इस outline की अनुसार vigilance bureau से जवाब मांगेगा, फिर cabinet subcommittee की बैठक में ही, वो सारे reply लाए जाएंगे और फिर वहाँ फैसला होगा, तो ये आज कुछ प्रमुक मामले थे, छुटी का दिन होने के बावजूद काफी महतापून अपडेट्स थी, आप सब लोग live जुडे, बहुत बहु शुकरिया, यदि आपके पास कोई और query है तो इसी comment box में जरूर करें, बहुत बहुत धन्यावाद